मैं चाहती हूँ कि सबसे पहले तुम लोग मेरे लिए बर्गर बनाओ, बड़ा सा और स्वादिष्ट बर्गर, आसानी से। म्याऊं। मैंने अपने जीवन में कभी बर्गर नहीं बनाया है, लेकिन मुझे शुरू करने में बहुत खुशी होगी। सलाद का उपयोग सबसे पहले किया जाएगा और उसके बाद मैं मछली डालूंगी। यह अच्छा है कि अपने तेज पंजे की मदद से मैं आसानी से जार खोल सकती हूँ। म्याऊं। मेरे बर्गर में जो मछली है वो कटलेट की जगह लेगी। मुझे मछली ज्यादा पसंद है। अब मुझे चाकू चाहिए। चाकू क्यों? चिंता मत करो, मैं तुम्हें चोट नहीं पहुंचाऊंगी। मुझे बस एक टमाटर और चीज काटना है। उनके बिना बर्गर बर्गर नहीं है। अरे ये खुशबू कहाँ से आ रही है? मैं इस स्वादिष्ट को खुद ही खाना चाहूंगी। वाह, यह अच्छा लग रहा है। क्यों नहीं मैं एक मीठा बर्गर बनाऊं? मीठे बन पर गमी, आइसक्रीम, खट्टा रिबन और निश्चित रूप से मीठा सॉस अच्छा लगेगा। चलो पहले आइसक्रीम डालती हूँ। वाह, बढ़िया से। और अब इस पर खट्टा रिबन और निश्चित रूप से मीठा सॉस। बहुत अच्छा। और मेरा बर्गर तैयार है। मुझे लगता है कि लिंडसे खुश होगी। वाह, खुश खुश रहने की यहाँ क्या बात है। इस तरह के बर्गर को ज्यादा खा भी नहीं सकते। क्या तुम लोग हंसना बंद करोगे? मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगी। ऐसे तुम हिम्मत भी मत करना। क्या यह आटा है? इसे मत छुओ, रुको। बस कोशिश करो, हम सब इसमें लटपट होंगे। ओह, तो क्या होगा? ओह, मैंने इसे बचा लिया। तुम्हें लगता है यह funny है? और तुम्हें यह कैसा लगा? आह, बस इतना काफी है। मैं गीली हो गई हूँ। ठीक है, ज्यादा खिलवाड़ मत करो। यह खाना बनाने का समय है। मैं शायद बंस के साथ शुरू करूंगा। मुझे पहले आटा गूंदना है। हाँ, लेकिन इतना ही नहीं है, हमें उन सब्जियों को भी नहीं भूलना चाहिए जिन्हें पतले रिंग्स में काटना है। और जाहिर है कीमा भी चाहिए। ये एक स्वादिष्ट कटलेट बर्गर का बेस है और सॉस भी बहुत महत्वपूर्ण है और थोड़े मसाले। और अब हम इसे पकाना होगा। मुझे लगता है कटलेट बन गया है। देखो तो, अब बंस बनाने और सब चीजों को इकट्ठा करके इसे डालने का समय है। सभी इस बर्गर से जरूर खुश होंगे। यह बड़ा ही नहीं बल्कि अविश्वसनीय रूप से रसदार और स्वादिष्ट भी है।
वाह, देखो कितना अच्छा लग रहा है। इसे सभी खाना चाहेंगे। ये बहुत सुंदर है। हाँ, वाह। म्याऊं, सही में मुझे भी भूख लग रही है। लिंडसे, तुम्हें जल्दी से डिसाइड करना होगा कि कौन जीता। मैं जल्द से जल्द कुछ खाना चाहती हूँ। वाह, सभी बर्गर बहुत स्वादिष्ट लग रहे हैं। एक अपवाद के साथ। मिस्टर कैट, तुमने क्या बनाया है? तुम्हारे बर्गर से इतनी बदबू क्यों आ रही है? तुम्हें पता है, मैं इसे आजमाना भी नहीं चाहती। यह सब इस कटलेट की वजह से है। मछली से बहुत बदबू आ रही है। मैं इस प्यारे गुलाबी बर्गर को ट्राई करूंगी जो क्लोई ने मेरे लिए बनाया है। मुझे लगता है उसे मीठा बर्गर मिला है। वाह, बहुत अच्छा है, मुझे पसंद आया। और अब शेफ इथन के बड़े से बर्गर को टेस्ट करना बाकी है। हम्म, यह सिर्फ एक बर्गर नहीं है, ये एक पूरा केक है और यह बहुत स्वादिष्ट है। शायद मेरे जीवन का सबसे अच्छा बर्गर। स्पष्ट रूप से आज का विजेता शेफ है। हाँ, मुझे पता था कि मैं यह सब करूंगा। आखिरकार मैं शेफ हूँ, तुम नहीं। म्याऊं, तुम अपने बारे में बहुत ज्यादा सोचते हो। यहाँ आओ तुम डिंग मारने वाले। यह सही है। बेचारा शेफ ईथन, उसने हमारे जानवर को जगा दिया है। म्याऊं, यहाँ आओ, मैंने अभी तक खत्म नहीं किया है। मुझे फिर से भूख लगी है, इसलिए मेरे लिए स्वादिष्ट फ्राइड एग तैयार करो। हम्म, यह बहुत आसान है। म्याऊं, यह आसान है। देखो मेरे पास किस तरह का फ्रेम है। मैं एक अंडे से अपना पोर्ट्रेट बनाऊंगी। मेरे पास बड़ी पीली आंखें होंगी जो मैं योक से बनाऊंगी। म्याऊं, मुझे लगता है यह funny है। यह वास्तव में मेरे जैसा दिखता है। अब केवल सॉसेज से कान और फीलिंग्स को बनाने की जरूरत है। तो यह कैसा लग रहा है? है ना अच्छा? यह सिर्फ ऑमलेट नहीं बल्कि एक आर्ट पीस है। बहुत अच्छा, बेबी को जरूर पसंद आएगा। म्याऊं। ओह, कितना स्वादिष्ट योगर्ट है, लेकिन पीने के लिए काफी नहीं है। बाकी योगर्ट से मैं डेजर्ट बनाऊंगी। मुझे पता है कि लिंडसी फ्राइड अंडे चाहती है, इसलिए यह फ्राइड अंडे के रूप में मैं अपना डेजर्ट सर्व करूंगी। प्रोटीन ये योगर्ट है और योक मीठा पीच। यह असली फ्राइड अंडे की तरह दिखता है। वाह, बहुत बढ़िया है। चलो अब इससे मैं अपना काम करती हूँ। और यह तैयार हो गया। अच्छा, तो यह बात है। यह अच्छा दिख रहा है। मैं सब्जियों के साथ असली फ्राइड अंडे बनाने जा रहा हूँ। इसके लिए मुझे न केवल अंडे बल्कि सब्जियां भी चाहिए। सबसे पहले मैं गाजर को अंडे में छोटे छोटे टुकड़ों में डालूंगा।
और अब आगे जो मिक्सचर मैंने बनाया है उसे एक ट्रे में डालकर बेक करना है। यह तले हुए अंडे का बेस होगा। और अब इसे एक रोल में लपेटने की जरूरत है। इस रोल पर चीज भी डाला जा सकता है। ज्यादा से ज्यादा चीज, जितना ज्यादा उतना अच्छा होगा। सामान्य रूप से बहुत सारे चीज जैसी कोई चीज नहीं होती है। आपको क्या लगता है? मेरी राय में यह काफी स्वादिष्ट लग रहा है। तुम सही कह रहे हो। वाह, बहुत स्वादिष्ट है। और क्या आ, मेरा योगर्ट कहाँ है? मुझे लगता है मुझे पता है इसे किसने खाया है। उसने इसका चिन्ह छोड़ दिया है। बिल्ली, क्या तुम्हें शर्म नहीं आती? म्याऊं, चिल्लाओ मत, ये मैंने बिल्कुल नहीं किया है। चलो जल्दी करो, मुझे भूख लगी है। अच्छा हाँ, बातें बंद, अब विजेता चुनने का समय है। खैर ठीक है, दिलचस्प। क्लोई, तुमने क्या बनाया है? यहाँ केवल योग क्यों है? ठीक है, चलो ट्राई करते हैं। शायद इसमें कुछ गहरा मीनिंग हो। चख कर देखती हूँ। हम्म, यह बस कुछ ऐसा ही है। हाँ बस। और यह शेफ ने बनाया है। चलो चख कर देखती हूँ। मुझे चीज बहुत पसंद है अंडे के साथ। हम्म, शेफ इथिन का रोल बहुत अच्छा है। उसने चीज डालने में कोई कंजूसी नहीं की है और मुझे चीज बहुत पसंद है। स्वादिष्ट। अब केवल बिल्ली का बनाया हुआ प्यारा सा अंडा टेस्ट करने के लिए बचा हुआ है। वाह, ये तो क्लासिक फ्राइड एग के समान है। ये बहुत स्वादिष्ट है। कैट, तुम जीत रही हो। अरे नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? म्याऊं, मुझे यहाँ से हटना नहीं है। मैं यहाँ एकमात्र असली शेफ हूँ। म्याऊं। हेलो बार्नी, चलो खेलते हैं। दोस्तों, हमारे पास एक चुनौती है। आपका पहला काम हॉट डॉग बनाना है। वाह, बढ़िया। शुरू करने के लिए मैं एक गर्म ब्रेड लूंगा और उसमें अपने पसंदीदा केबल और ग्रेवी भरूंगा। वाह, ढक्कन हटाया और इसे ब्रेड पे डालता हूँ। क्या खुशबू है। वाह, हो हो हो, हमारा प्यारा दोस्त कहाँ जा रहा है? मैंने अपनी हड्डी घर पर ही छोड़ दी है, लेकिन मैं वास्तव में इसे बेबी को देना चाहता हूँ। मुझे यकीन है वो बहुत खुश होगी। चलो बार्नी। वाह, धन्यवाद माइली। आपको बस इतना करना है कि इसे और भी स्वादिष्ट बनाने के लिए इसमें केचप मिलाना है। अब खाना तैयार है और मैं सॉसेस के साथ एक स्वादिष्ट हॉट डॉग बनाना चाहती हूँ। अरे वाह, माफ करो, मुझे इतनी भूख लगी कि मैं खुद को रोक नहीं पाई। अरे नहीं, मेरे पास सिर्फ आधा बचा है। अफसोस की बात है, इसमें केचप और मस्टर्ड मिलाना होगा।
वाह, आह, ये कैसा दिख रहा है। हम्म, मेरे हिसाब से ये जरूरत से ज्यादा है। केचप की जगह ज्यादा मीठे चेरी टमाटर और दो और सॉसेज, चीज और तले हुए प्याज मिलाना बेहतर होगा। ओह, क्या खुशबू है। बॉन एपेटिट। वाह, कितने स्वादिष्ट हॉट डॉग है। शायद मैं सबसे अलग दिखने वाले से शुरू करूंगी। आ, आ, ये हाँ, चलो। सॉसेस कहाँ है? म्म, मेरे मुंह में सिर्फ केचप और ब्रेड है। ओह, ऐसा लगता है मुझसे पहले ही कोई ये हॉट डॉग खा चुका है। आ, छी, कितना खराब। क्या बकवास है। अच्छा बार्नी, मैं तुम्हें माफ करती हूँ। ओह, क्या ये हड्डी वाला हॉट डॉग खाने लायक भी है? देखने में अच्छा नहीं लग रहा है। ये हड्डी बिल्कुल पत्थर जैसी है। मैं इसे चबाना नहीं चाहती। उफ बार्नी, माफ करना दोस्त। और यहाँ शेफ का हॉट डॉग है। मैं दूर से ही इसकी खुशबू सूंघ सकती हूँ। मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है। हम्म, बढ़िया, यही तो चाहिए। बस, ये बहुत स्वादिष्ट है, बहुत ज्यादा स्वादिष्ट। और ये तय हो गया कि शेफ जीत रहा है। हाँ, ये हुर्रे! बार्नी, मुझे किस करने दो। और इस राउंड में मुझे चाहिए पिज्जा। क्या आप ये बना सकते हैं? पिज्जा आसानी से। आ रेसिपी: तीन सौ ग्राम आटा, तीन अंडे, मक्खन, खमीर और पानी। जरूरी बात यह है कि सब कुछ अच्छी तरह से मिला ले और आटे को एक पतली परत में बेल ले। लेकिन इस बेलने में मैं माहिर हूँ। ये रहा बेलन और मैं इसे अच्छे से बेलूंगा, पतला। हा हा। ओह, यह कितना मुश्किल है, भारी लग रहा है। मैं इसे मुश्किल से बना पा रही हूँ और डो बेकार लग रहा है, बार्नी की तरह नहीं। ये गो बिल्कुल खाने लायक नहीं है। अरे दोस्त, खेलना चाहते हो? उफ, ये कितना खराब दिख रहा है। आ, मेरे पास एक आइडिया है। दोस्त, खेलना चाहते हो? जाओ बॉल पकड़ो। ओ, और मैं अपने डो के बजाय तुम्हारा डो बेक करूंगी। <laughs> मैं कितनी चालाक हूँ। आह, यह अच्छा नहीं है।
और पिज्जा के लिए सलामी और चीज बहुत बोरिंग है। आओ देखें कि सोफी नट बटर और मेरी फेवरेट चॉकलेट के बारे में क्या कहती है। मुझे यकीन है कि उसे यह पसंद आएगा। ओह, ऐसे पिज्जा को तो मैं खुद भी मना नहीं करूंगी। इसे और अच्छा बनाने के लिए अधिक से अधिक स्ट्रॉबेरी और रंगीन स्प्रिंकल्स डालने की जरूरत है। ये गए स्ट्रॉबेरी, स्प्रिंकल्स, चॉकलेट। वाह, मामा मिया, मीठे पिज्जा को हराना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा। अच्छी बात है कि इसे करने के लिए मेरे पास एक शानदार योजना है। आ, कौन सा? ये सीक्रेट है, लेकिन मैं तुम्हें बता दूंगा दोस्तों। तो हमने चीज, सलामी और टमाटर को काट लिया और अब हमने इन सभी पिज्जा सामग्री को क्रोसॉन में डाल दिया और बस तैयार। मेरी मास्टरपीस लगभग तैयार है। मुझे बस इसे अपने सीक्रेट हथियार तीखी मिर्च के साथ फ्राई करना है। वाह, बहुत बढ़िया। वाह, देखो चीज कितने अच्छे से पिघल रहा है। ओह, मुझे बॉल मिल गई। हाँ, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वाह, अरे शेफ और माइली ने बहुत बढ़िया काम किया। मेरा डो कहाँ है? उफ, ओह सॉरी बार्नी, तुम मेरा ले सकते हो। समय खत्म हो गया दोस्तों, तुम तैयार हो? हुर्रे! मैं तुम्हारा पिज्जा टेस्ट करने के लिए और इंतजार नहीं कर सकती। ओह, लेकिन बॉल के साथ इस कटोरे का पिज्जा बिल्कुल भी स्वादिष्ट नहीं लग रहा है। आह, छी, कितना गंदा है। बार्नी, तुम challenge से बाहर हो। लेकिन मेरी बहन का पिज्जा बहुत बढ़िया लग रहा है। हम्म, अद्भुत स्वाद। मैं बहुत खुश हूँ। वाह, बहुत अच्छा। और शेफ ने हमेशा की तरह इस काम को क्रिएटिव तरीके से किया है और मेरे लिए पिज्जा बनाया, लेकिन आइसक्रीम के रूप में। वाह, अब मैं इसे चख कर देखूंगी। ये बहुत स्वादिष्ट है और दिखने में भी बहुत खूबसूरत। या देखो चीज कितने अच्छे से स्ट्रेच हो रहा है। वाह, बहुत बढ़िया। लेकिन फिर भी स्ट्रॉबेरी मेरी फेवरेट बेरी है, इसलिए इस बार मेरी बहन जीत रही है। वाह, क्या सच में ये हुर्रे! और अब मुझे बोतल में जेली चाहिए। आगे बढ़ो दोस्तों। हम्म, भौ भौ, सबसे पहले मैं सूखा खाना डालूंगा जो मैं हमेशा नाश्ते में खाता हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता कि शहद कहाँ से मिलेगा। हम्म, मेरी तरफ ऐसे मत देखो।
नहीं, माफ करना बार्नी, यह एक प्रतियोगिता है। मैं तुम्हारे साथ शहद नहीं बांट सकती, लेकिन मैं तुम्हें एक खास ड्रेस दूंगी ताकि जब तुम उसे इकट्ठा कर सको जिससे मधुमक्खियां तुम्हें डंक ना मार सके। धन्यवाद। मुझे एक छत्ता मिल गया और अब मैं शहद को सीधे बोतल में डाल सकता हूँ। धन्यवाद मधुमक्खियां। वाह, यह बहुत स्वादिष्ट दिख रहा है। ओहो, देखो कितने अच्छे से जा रहा है। लेकिन ये मधुमक्खियां, ओह ओह, लगता है मैं शेयर नहीं करना चाहती। मुझे लगता है कि मेरी जेली के लिए सबसे अच्छी फीलिंग कैंडी होगी। अगर मैं उन्हें रेनबो के रंगों के क्रम में डालूं तो यह बहुत सुंदर लगेगा। कूल। वाह, देखो, बोतल में डालता हूँ, एक के बाद एक लेयर, सब मिक्स नहीं करना है। सारे रंग है यहाँ इंद्रधनुष के। वाह, बहुत बढ़िया। और अब हनी को सबसे अंत में डालेंगे। वाह, परफेक्टो। हम्म, अब इसे बंद कर देता हूँ और यह लगभग तैयार है। हम्म, मुझे कोला बहुत पसंद है। <laughs> आ, मैं भी कुछ जेली बनाना चाहती हूँ। मुझे लगता है कि सोफी को यह बहुत पसंद आएगी। और मेरी राय में शहद और कोला एकदम सही कॉम्बिनेशन है। वाह, कितना बढ़िया, बहुत मीठा, स्वादिष्ट। ओह, <laughs> गुदगुदी लग रही है बार्नी, कितना बढ़िया। क्या तुम सब तैयार हो दोस्तों? हमारी जेली को बोतल में जमाने का समय आ गया है। क्या सभी के पास फ्रीजर है? तो चलो। ओह, मुझे जल्दी करना है, मुझे करने दो। ओह, जल्दी करो, मुझे बहुत भूख लग रही है। हम सब तैयार हैं। अरे वाह, क्या बात है, हुर्रे! तुम लोगों ने बहुत अच्छी कोशिश की है। मुझे लगता है मैं अपनी बहन द्वारा बनाई गई जेली से शुरुआत करूंगी। ये बहुत रहस्यमयी लग रही है। हम्म, मैं समझ नहीं पा रही हूँ कि इसमें क्या मिलाया गया है, लेकिन मुझे यकीन है कुछ मीठा और स्वादिष्ट है। सुपर, मुझे बहुत पसंद आया। <laughs> आह, माफ करना, बहुत बढ़िया था। वाह, यह बोतल कितने अच्छे से इसमें कैंडी डाले गए हैं और ये कितना रंगीन दिख रहा है। इसे चख कर देखती हूँ। हम्म, बहुत बढ़िया। शेफ, आप हमेशा बहुत कुछ अलग ही करते हो। वाह, और यह क्या है? बार्नी ने क्या बनाया है? बार्नी ने कुछ कुत्ते के खाने की जेली बनाई है।
ओह, मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है, भयानक। ओह बार्नी, तुम कितनी अच्छी मुस्कान दे रहे हो। मेरा मतलब नहीं। ओह, उसने मुझे बहुत खुश करने की कोशिश की है।
No.
ओह, तुम कितने प्यारे हो बार्नी, मैं क्या करूं? सही में हम सभी उसे बहुत प्यार करते हैं। तो ठीक है, बार्नी जीत गया। हुर्रे! हम सब दोस्त हैं। मैं खुश हूँ। कलिनरी चैलेंज में आपका स्वागत है। सबसे पहले मेरे लिए एक स्वादिष्ट केक बनाइए। म्याऊं। अच्छा, बिल्ली इसका सामना अच्छे तरीके से करेगी। स्वादिष्ट बैटर बनाने के लिए हमें अंडे को तोड़ना होगा। एक सही हिट। हम्म, अब हम इसमें आटा मिला सकते हैं। ध्यान रखना है, ज्यादा नहीं डालना है। और अब मेरा फेवरेट दूध जाएगा। म्याऊं। ओह, ऐसा लगता है कि मेरे पंजे ढक कर नहीं खोल पा रहे। बिल्ली को गुस्सा मत दिलाओ, नहीं तो उसके पंजे खतरनाक बन जाएंगे। ओ, ओ, आ, आ, हुर्रे! मुझे दूध लेने से कोई नहीं रोक सकता है। अब सब कुछ तैयार है। अब केवल सभी चीजों को अच्छे से फेंटना है। बढ़िया। ओह, मेरे चेहरे पे सब कुछ उड़कर आ रहा है। ओह, बिल्ली की हरकतें। खैर, अब मुझे केक बनाना शुरू करना चाहिए। यह अच्छा है कि मैं बहुत सारे रंग के बैटर का इस्तेमाल कर सकता हूँ, इसलिए मैं जैस के लिए एक अद्भुत रेनबो केक बनाऊंगा, जिससे वो पक्का खुश हो जाएगी। अच्छी बात यह है कि आटा मोल्ड में मिक्स नहीं हो रहा है। यह अच्छा है कि मैं एक छड़ी के साथ खुद एक सुंदर पैटर्न बनाऊंगा। ऐसे, हाँ, बस इस तरह से। बहुत सुंदर। अब थोड़ा क्रीम ऊपर से और रंगीन स्प्रिंकल से सजा सकते हैं। वाह, क्या सुंदरता है। इस केक को देखकर मूड खुश हो जाता है। ओह, मुझे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा है। हैरान मत हो शेफ, बिल्ली अभी बहुत कुछ कर सकती है। यह क्रीम लगाने का समय है। बिल्ली पूरी तरह से इसका सामना करेगी। अब केवल इसे अच्छे से सजाना बचा है। स्वादिष्ट मछली और दूसरे सी food इसके लिए सही है। अपने खाने के मजे लो बेबी। और मेरे पास एक बेहतर आइडिया है। मैं बॉक्स में गम को पिघलाऊंगी और केक पर डालूंगी। यह स्वादिष्ट होने वाला है, खासकर यदि इस पर स्कीटल्स डालते हैं। ये स्कीटल्स का समय है।
ये गया स्कीटल। हाँ, मेरा आइडिया कितना मस्त था। टाडाम! वाह वाह, मैंने अपने जीवन में इतना सुंदर केक कभी नहीं देखा है। यह अद्भुत है। खैर, मैं मछली से शुरू करूंगी। मुझे पता है बिल्ली इसे प्यार करती है। हम्म, ये शैवाल मैस्टिक से बने हैं और ये स्टार फिश भी। वाह, मैं बहुत खुश हूँ। हालांकि मैंने अभी तक केक ट्राई नहीं किया है। चलो इसे ट्राई करती हूँ। वाह, ये कितना स्वादिष्ट है। हम्म, धन्यवाद किटी। चलो देखते हैं कि दूसरों ने क्या तैयार किया है। हम्म, आ, बुरा नहीं है। मुझे कैंडीज बहुत पसंद है और केक ने मुझे थोड़ा सरप्राइज कर दिया। वाह, ये स्पष्ट है कि शेफ ने केक बनाया है। जरा इन शानदार पैटर्न को देखो। हम्म, स्वाद भी बहुत अच्छा है। वाह, पर मैं विनर किसे बनाऊं? आ, मुझे लगता है आसान, बिल्ली जीत रही है। तुम्हारा केक सबसे अच्छा है। क्या? मुबारक हो। धन्यवाद। आपका अगला असाइनमेंट आइसक्रीम है। आइसक्रीम में बहुत दूध होते हैं। हम बस अपने पंजे चाट सकते हैं और यहाँ मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट है। ओह किटी, क्या मैं तुमसे एक डोनट्स ले सकती हूँ? डोनट्स को वापस उसकी जगह पर रख दो, नहीं तो मुझे मेरे पंजों का उपयोग करना होगा। म्याऊं। ओह ठीक है, मुझे माफ कर दो किटी, मैं तुम्हें गुस्सा नहीं दिलाना चाहती। अरे दोस्तों, क्या तुम्हें आइसक्रीम पसंद है? अब बिल्ली तुम्हें सबसे शानदार फ्राइड आइसक्रीम बनाने के तरीके पर एक मास्टर क्लास दिखाएगी। म्याऊं। इसके लिए सबसे पहले हम एक बड़ा यमी लेते हैं और मेरे स्पेशल आइसक्रीम बोर्ड पर स्वादिष्ट रोल बनाने के लिए इसे छोटे टुकड़ों में तोड़ते हैं। फिर डोनट्स लेंगे, फिर मैकरून। बस यह तैयार है। और इसके ऊपर चॉकलेट सिरप भी डालूंगी। म्याऊं। हम्म, और यह क्या है? मुझे एक नया लक्ष्य दिखाई दे रहा है। हाँ, ऐसा लगता है कि चुनौती जीतने के लिए मुझे अपने प्रतियोगियों के साथ थोड़ी शरारत करनी होगी। ला ला ला। आ, क्या हो रहा है? क्या मुझे बंदूक के नोक पर रखा जा रहा है? आ, मुझे बचाओ! म्याऊं। उफ, मैं मुश्किल से बचा। ज्यादा शरारत मत करो। ओह, मैं मैंने कुछ नहीं किया। आह, ये बदमाश। खैर, ऐसा लगता है कि मेरे शानदार कोन में मीठे की कमी है, जिसे मैं आइसक्रीम से पूरी करूंगा। सुंदर। वाह, तुम्हें यह कैसा लग रहा है दोस्तों?
हम्म, बताओ कैसा लग रहा है? ओह वाह, सभी ने इतनी अच्छी आइसक्रीम बनाई है, लेकिन मेरे पास कुछ नहीं है। ओह हाँ बिल्कुल, अब मैं एक बड़ी आइसक्रीम बनाने जा रही हूँ। मुझे बस बहुत सारे कैंडीज डालनी होंगी और फिर उसके ऊपर न्यूटेला डालना होगा। हम्म, यह तैयार है। अब इस पर कैंडीज, माल्टीसर्स, बाउंटी और यह गया न्यूटेला। वाह, कितना स्वादिष्ट दिख रहा है। मैं इसे खुद खाना चाहती हूँ। हम्म, हम्म, थोड़ा चाट लेती हूँ। ये बहुत स्वादिष्ट है। चलो अब इस पर थोड़ा स्प्रिंकल्स डालती हूँ, रंग बिरंगे, बहुत अच्छे। बॉन एपेटिट जैस। वाह वाह, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत अच्छा किया है। वाह, मैं सबसे पहले इस रिंग के साथ आइसक्रीम कोन को ट्राई करना चाहती हूँ। हम्म हम्म, बुरा नहीं है, लेकिन यह और अच्छा हो सकता था। वाह, जरा देखो कि यह कितना सुंदर है। हम्म, आ, यह बहुत स्वादिष्ट है। या, यह मस्त है। हम्म, यम यम यम। ओह, और मेरे पास इस आइसक्रीम के लिए एक चम्मच है। हम्म, क्या खुशबू है। मुझे वास्तव में यह आइसक्रीम पसंद है। वाह, बहुत स्वादिष्ट। बहुत बहुत धन्यवाद बहन, तुम जीत रही हो। ये बहुत स्वादिष्ट है। हुर्रे, हाँ, मैं जीनियस हूँ। ये आगे क्या है? मुझे मार्शमेलो के साथ गर्म कोको चाहिए, प्लीज। हम्म, मुझे इसके बारे में सोचने दो। आज मैंने मिल्क फोम के साथ शानदार कोको बनाने के तरीके पर एक लाइफ हैक देखा है। हम्म, मैं सब समझ गया। ड्रिल में एक चम्मच डालते हैं, एक चम्मच कोको पाउडर लेते हैं और फिर इसे गर्म दूध में डालेंगे। हाँ, अब चलो इसे मिक्स करते हैं। ओह, लगता है सब कुछ जैसा मैंने सोचा था वैसा नहीं हुआ। हम्म, ओह बेचारे, चिंता मत करो किटी, तुम कुछ और सोचो। यहाँ मेरे पास मेरे कोको के लिए एक अच्छा आइडिया है। पहली चीज जो मुझे चाहिए वह है स्ट्रॉबेरी स्मूदी, जिसे जमा हुआ होना चाहिए। यह अच्छा है कि मेरे पास एक फ्रीजर है और मुझे लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अगला इंग्रेडिएंट मेरा फेवरेट बेरीज और फ्रूट्स है। मैं बहुत सारे स्ट्रॉबेरी, ब्लूबेरी रास्पबेरी, कीवी और बहुत सारे फल डालूंगा। उसके बाद मार्शमेलो जो जैस चाहती थी। और डेजर्ट के लिए मैं उसकी फेवरेट कुकीज और बड़े वॉफल भी जोड़ूंगा। और पूरी खुशी के लिए केवल क्रीम गायब है और ये जाएगा। और यहाँ रेनबो चॉकलेट और ये स्ट्रॉ और पूरी सुंदरता के लिए रंगीन स्प्रिंकल्स है। वाओ, बॉन एपेटिट। वाओ, लेकिन इस बार मेरे पास इन लोगों को टक्कर देने के लिए एक अच्छा आइडिया है। मैं एक ब्लास्टर में कोको पाउडर डालूंगी और उसके ऊपर दूध डालूंगी। हाँ, यह मस्त होगा। जब जैसे देखेगी तो हैरान रह जाएगी। बहुत बढ़िया। चलो ये स्टिकर भी यहाँ लगा देती हूँ। <laughs> मुझे हंसाओ मत, यह कुछ भी बेकार सा आइडिया है। चलो जल्दी से एक विनर चुनो जैस। वाह वाह वाह। आ, बाकी कहाँ है? बाकी कहाँ गया? चिंता मत करो जैस, मेरे पास तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। अपना मुंह खोलो। आ, हम्म, ये स्वादिष्ट है। ओह, तुमने मुझे गंदा कर दिया। ओह, मुझे माफ करना, मैंने गलती से। अरे, मैं आखिरकार इस शानदार ट्रीट का स्वाद ले पाऊंगी जो शेफ ने मेरे लिए तैयार किया है। मुझे लगता है यह चम्मच इस विशाल ग्लास के लिए एकदम सही है। हम्म, ये कितना स्वादिष्ट है। हम्म, मैं बहुत खुश हूँ। वाह, मैं सब खा लूंगी, एक एक करके सारे लेयर्स। वाह, बहुत स्वादिष्ट। मैं बहुत खुश हूँ। ओ बढ़िया, शेफ जीत रहा है। हाँ, हे, ओह, आ, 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 नहीं नहीं मत करो।